Hello everyone, welcome to my channel GK Guruji. आज हम करेंगे Mapping of Middle East. पहले हम करवा चुके हैं Mapping of Europe और नेक्स्ट टॉपिक है हमारा mapping of North and South America. इन सभी वीडियोस के लिंक हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। Now we are starting with the question, which strait connect the Red Sea to the Gulf of Aden? So ये है बाब अल मंडब स्ट्रेट जो कनेक्ट करती है रेड सी को गल्फ ऑफ एडन। जैसे आप देख सकते हैं नीचे मैप दिए हैं आपकी कन्वीनियंस के लिए, उसको आप देख सकते हैं। रेड सी है वो लेफ्ट पे है, गल्फ ऑफ एडन राइट पे है। सो, जो इनको कनेक्ट करता है स्ट्रेट वो है बाब अल मंडब स्ट्रेट। सो जो गल्फ ऑफ एडन को कंट्रीज टच करती हैं वो है यमन एंड सोमालिया। ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। जो गल्फ ऑफ एडन आगे जाकर अरेबियन सी से मिल जाती है, सो ये भी आपको एकदम याद रखना है। So next question guys, which countries are touching Red Sea? So नीचे स्टार्ट करते हैं, राइट से स्टार्ट करते हैं, लेफ्ट से जाएंगे एंटी क्लॉकवाइज। सो आप देख सकते हैं नीचे से यमन, फिर सऊदी अरेबिया, इजिप्ट, सूडान और एरिटेरिया और डिजबोती। सो दोबारा इसको रिपीट करते हैं, Yemen, Saudi Arabia, Egypt, Sudan, Eritrea and Djibouti. छः कंट्रीज़ हैं, इनको आपको ध्यान में रखना है। Saudi Arabia, Yemen, Egypt, Sudan, Eritrea, Djibouti. So बार बार रिपीट करना है दोस्तों, तभी याद होगा आपको। और इसके कुछ की पॉइंट्स हैं रेड सी के, जैसे कि मेडिटेरियन से जोड़ा जाता है रेड सी को सुएज कनाल से, जो कि इजिप्ट से क्रॉस होकर जाती है। और दूसरी बात ये है कि ये एक तरह की हॉटेस्ट और साल्टीएस्ट सी वाटर बॉडी है। और ये सी वाटर साल्टीएस्ट क्यों है? क्योंकि इस पर प्रेसिपिटेशन बहुत ही लो है और एवेपोरेशन बहुत ही हाई है। सो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। ये UPPCS और UPSC के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। Why sea Red Sea is more saltier than the other sea, uh, sea water bodies. So next question guys, so which countries are bordering Caspian Sea? So हम राइट टू लेफ्ट स्टार्ट करेंगे। सो यही पैटर्न आपने फॉलो करना है, इसी तरह से आपको याद रखना है और आपको ऐसे ही याद होगा बार बार रिपीट करने पे। सो हम फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं, Turkmenistan, then Kazakhstan, Russia, Azerbaijan, Iran. पांच कंट्रीज टच करती हैं। और जैसे हमने पहले पढ़ा था रेड सी को छः, इसको पाँच। सो इसको आपको ध्यान में रखना है। आगे हम पढ़ेंगे पर्शियन गल्फ, उसको सात करती हैं, सो ऐसे इसको पाँच करती हैं। सो बार बार रिपीट करना है, Turkmenistan, Kazakhstan, Russia, Azerbaijan, Iran. Turkmenistan, Kazakhstan, Russia, Azerbaijan, Iran. So जो कैस्पियन सी है वो largest, world largest inland water body है। सो इसको भी आपको याद रखना है। सो ये लोकेट करती है between Europe and Asia. So ये भी इम्पोर्टेंट एक फैक्ट है कैस्पियन सी के बारे में। जो एकदम एग्जाम से रेलेवेंट पॉइंट्स है वही आपको बता रहा हूँ। UPSC से लेकर यूपीपीसीएस, स्टेट PCS सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। So next question guys, so which countries are bordering the coast of the Persian Gulf? So इसको भी हम राइट टू लेफ्ट स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट है Iran, then Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, UAE.
सो ओमान नहीं दोस्तों, ये पर्शियन गल्फ को टच नहीं करता है। सो फिर दोबारा रिपीट करते हैं, Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, UAE. So दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ, इराक ऐसे लगता है कि ये टच नहीं कर रहा है पर्शियन गल्फ को, पर कुछ kilometre like 50 to 60 kilometre जो आउटलेट प्रोवाइड करते हैं पर्शियन गल्फ से मिलता है, तो इसको आप ध्यान में रखना है। ये विकीपीडिया पे यही दिखा रहा है। सो आपको ये ध्यान रखना है कि इराक भी बॉर्डर करता है पर्शियन गल्फ को। ये आपको पता ही होगा, रशियन पर्शियन गल्फ बहुत ही लार्जेस्ट सोर्स है ऑयल का। सो इसलिए इंपॉर्टेंट रहता है Persian Gulf. So next question guys, भी क्वेश्चन पर्शियन गल्फ से ही लिंक्ड है। जैसे कि पूछा जाता है कि कौन सा स्टेट है, which state links Persian Gulf and Gulf of Oman. So ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है, जैसे कि आप नीचे देख सकते हैं फ़ोटो में कि गल्फ ऑफ ओमान अपने राइट पे है, जो पर्शियन गल्फ लेफ्ट पे है। सो हमने बताया ऑलरेडी कि पर्शियन गल्फ को कौन कौन सी कंट्रीज टच करती हैं, Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar and UAE. So ये ये जो Persian Gulf Gulf of Oman से मिलता है तो किसके थ्रू मिलता है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के थ्रू मिलता है। सो बार बार रिपीट करना है चीज़ों को, तभी मैपिंग याद होगा आपको। So next question guys, Middle East countries touching Mediterranean Sea. So ये स्टार्ट करते हैं, Turkey, Cyprus, Syria, Lebanon, Israel, Palestine, Gaza Strip. इसको आप मैप में भी देख सकते हैं, नीचे दिया हुआ है जो ये कंट्री, और बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जैसे इटली, ग्रीस, ये बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जो कि मेडिटेरेनियन सी को टच करती हैं, बट जो Middle East की हैं वही हम बता रहे हैं। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। इसमें क्वेश्चन भी पूछा गया था, बहुत बार UPSC में पूछा है कि इराक टच करता है, जॉर्डन टच करता है मेडिटेरेनियन सी को या नहीं। सो ये आपको ध्यान में रखना है। इसराइल टच करता है, लेबनान टच करता है, सीरिया टच करता है, टर्की और the Palestine Gaza Strip. So इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। सो एक बार फिर रिपीट करते हैं, Turkey, Syria, Lebanon, Israel and the Palestine Gaza Strip and the Cyprus. So next question guys, Rub al Khali desert lies in which country. So ये सऊदी अरेबियन में लाई करता है। दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ इस डेजर्ट को एम्प्टी क्वार्टर भी कहा जाता है। सो, जो सऊदी अरेबिया की कैपिटल है रियाद, और ये सऊदी अरेबिया रेड सी को भी टच करता है, पर्शियन गल्फ को भी टच करता है। सो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। So next question guys, Dasht Kavir desert lies in which country. So ये ईरान में लाई करता है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ ईरान के बारे में कुछ और फैक्ट्स, जैसे कि ईरान की कैपिटल है तेहरान। यहाँ से स्टार्ट हुई थी रामसर कन्वेंशन जो वेटलैंड के वेटलैंड्स के लिए है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ दो मेजर पोर्ट जो ईरान के बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे बंदर अब्बास और शब्बार पोर्ट। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ जो बंदर अब्बास पोर्ट है वो हमने जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ करवाया है उसके एकदम पैरेलल है। ये बहुत ही स्ट्रेटेजिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट रहता है, सो इसको भी आपको पता होना चाहिए। इसमें भी UPSC क्वेश्चन बना सकता है। सो जो दूसरा है वो चब्बार पोर्ट है, वो आपको पता होगा India और ईरान की कोलेबोरेशन से बना है। ये ऑलरेडी UPSC अठारह में पूछ चुका है। सो आपको दोस्तों बताना चाहता हूँ ये आगे UPPCS में भी रिपीट हो सकता है और BPSC में भी आने के चांसेस रहते हैं। So next question guys, in between which two countries Aral Sea lies. So ये दोस्तों कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के बीच में लाई करता है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इनलैंड सी है। और आपको बताना चाहता हूँ जो कैपिटल है कजाकिस्तान की, जो नई कैपिटल बनाई गई है वो है नूर सुल्तान। जो उज्बेकिस्तान की कैपिटल है वो है ताशकंद। सो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, सो ये UPSC का पूछा हुआ क्वेश्चन दोस्तों, only landlocked country of Middle East. So ये है जॉर्डन। सो ये था दोस्तों, मैं आपको इसके आगे रिवीजन करवाना चाहता हूँ। जो मैंने क्वेश्चंस करवाए हैं उनको सिर्फ 30 सेकेंड और एक मिनट के बीच बीच में आपको रिवाइज़ करवाऊंगा। We are starting with countries touching Persian Gulf. So right to left start करते हैं, Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, UAE. So next है countries touching Caspian Sea, Turkmenistan, Kazakhstan, Russia, Azerbaijan, Iran. So which strait connect the Red Sea to the Gulf of Aden? Bab el Mandeb Strait. Which strait link Persian Gulf and Gulf of Oman? Strait of Hormuz. Which countries are touching Red Sea? Saudi Arabia, Yemen, Egypt, Sudan, Eritrea, Djibouti. Middle Sea country touching Mediterranean Sea. तो ये है Turkey, Cyprus, Syria, Lebanon, Israel, Palestine, Gaza Strip. Rub al Khali desert lies in which country? Saudi Arabia. Dasht-e Kavir lies in which country? Desert, Iran. In between which two countries Aral Sea lies? Kazakhstan, Uzbekistan. Only landlocked country of Middle East. So इसका आंसर है जॉर्डन। सो दोस्तों अगर आपको ये पढ़ाने का तरीका और हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और ये सारे क्वेश्चन UPSC ने ऑलरेडी पूछ रख, पूछ रखे हैं और यूपीपीसीएस में बहुत बार रिपीट हुए हैं। सो Middle East से ऑलमोस्ट हर बार UPSC क्वेश्चन पूछता है। सो अगर आपको हमारे वीडियोस के साथ बने रहना है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.